एक ऐसी टेक्निक बताने वाला हूँ जो आपकी पर्सनालिटी को एक्टिव बना सकती है और आप अपने आप को अपने मन चाहे रिजल्ट्स या फिर सक्सेस के पास लेके जा सकते हो। अब ये कौन सी टेक्निक है? ये टेक्निक है जो चीज़ें आपको पसंद नहीं है उन चीज़ों के पीछे काम करने की शुरुआत कर दो या फिर वो चीज़ें करो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको फिट होना है और आपको आ, कोई कड़वा जूस पीना है या हेल्दी खाना खाना है, खा लो। अपने माइंड को बोलो मुझे करना है, मुझे ये पसंद नहीं है, मुझे करेले का जूस पसंद नहीं है, फिर भी पी लो। इससे क्या होगा? इससे ये एक चीज़ होती है कि आप अपने माइंड को ट्रेन कर रहे हो कि मुझे वो सब चीज़ें की आदत डालनी होगी जिससे मेरे सक्सेसफुल बनने के या फिर जिससे मुझे अपने डेवलपमेंट के चांसेस, अपने सेल्फ ग्रोथ के चांसेस बढ़ाने हैं। अब आपको मेरी एक सिचुएशन बता देता हूँ। मेरे पुराने घर में मुझे प्रॉब्लम्स क्या होती थी, स्पेस की प्रॉब्लम्स होती थी, मुझे वीडियोस बनाने की जगह नहीं मिल रही थी। साथ ही में मेरा एक वन एंड हाफ ईयर्स का बेबी भी है, बेबी बॉय है, उसको घूमने के लिए या उसको आ, जो रेगुलर स्पेस लगता है वो उतना नहीं मिल रहा था। तो मेरी वाइफ मुझे बहुत दिनों से बोल भी रही थी कि हम लोग एक रेंटेड घर ले लेते हैं और रेंट पे रह के हम लोग जो है हमारा स्पेस बड़ा कर रहे थे। बट मुझे हमेशा मेरे एक मन में इनसिक्योरिटी थी कि रेंट पे रेंट रेंटेड घर में रहकर कैसा अजीब फील होगा, तो इसीलिए मैं हमेशा वो अवॉइड करता था। अब क्या हुआ कि मेरे घर के यहाँ पे आ गया बिल्डर जो रीडेवलपमेंट कर रहा है हमारे सोसाइटी का। तो वहाँ से मैं निकल गया बिकॉज वो मेरे पास कोई चॉइस ही नहीं थी, और फिर मुझे आना पड़ा यहाँ पर रेंट पे। अब जब मैं रेंट पे आया यहाँ पर, स्टार्टिंग का टेन डेज मुझे अलग फील हुआ, बट ट्वेल्व थर्टीन डे मुझे जो कंफर्ट मिल रहा था यहाँ पे, स्पेस अच्छी थी, मेरे बच्चे के लिए जगह अच्छी हो गई, मुझे यूट्यूब वीडियो शूट करने के लिए जगह अच्छी मिल गई, और साथ ही मैं वहाँ उस घर पे मुझे पानी भरने के टाइम मोटर लगानी पड़ती थी, यहाँ पे मोटर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, सीधा नल खोलो पानी आ जाता है। भले मेरा रेंट जाता है बट ये जो कंफर्ट मिल रहे हैं उसने मेरा पर्सपेक्टिव चेंज कर लिया। मतलब मुझे रेंट पे रहना पसंद नहीं था, फिर भी मैं गया और जब वहाँ पे मैंने देखे कि वहाँ के इफ्स एंड बट्स क्या है, वहाँ पे अच्छी चीज़ें क्या है, बुरी चीज़ें क्या है, तो अच्छी चीज़ें ज़्यादा थी। एंड फॉर्चुनेटली ओनर्स भी हमको अच्छे मिल गए। तो ये क्या था? ये एक सबसे बड़ा सबक था मेरे लिए कि मुझे जो चीज़ें पसंद नहीं है, अगर वो चीज़ें मुझे सक्सेसफुल बना रहे हैं इन अ पॉजिटिव वे, तो वो करना ज़रूरी है। आपको भी अगर ऑप्शन दूं, आप स्लीप या स्टडीज दोनों में से कोई एक सेलेक्ट करो, या फिर स्लीप या फिर वर्कआउट दोनों में से कोई एक सेलेक्ट करो। 80 टू 90 परसेंट लोग वर्कआउट सेलेक्ट करेंगे पर सो जाएंगे।
तो इसको चेंज कैसे करना है? आपके माइंड को बोलो, बेटे मेरे को जाना है वर्कआउट, बेटे मेरे को जाना है पढ़ना है, नहीं पसंद है फिर भी जाओ, नहीं पसंद है फिर भी जाओ और वो पर्टिकुलर एक्टिविटी करो। जितना आपको वो पर्टिकुलर एक्टिविटी करोगे, जो आपको एक्टिविटी पसंद नहीं है, वर्कआउट करोगे, रोज जाओगे वर्कआउट करोगे, छह सात दिन में आपके माइंडसेट बदल जाएंगे कि ओके, आपका माइंड बोलेगा ओके तूने वर्कआउट सेलेक्ट किया है तो तुझे वर्कआउट ही जाना है, स्लीप के और तेरे को नहीं लेके जाएगी। और ये आदत मुझे भी लगी थी, मैं ऐसे ही कुछ हवाई तीर नहीं मार रहा हूँ कि मैं भी इतना कुछ फॉलो करता था, बट ये आदत मुझे भी लगी थी, स्लीप की आदत मुझे भी लगी। मुझे तो कभी भी किसी भी टाइम सुला दो मैं सो जाता था। बट धीरे धीरे मैंने खुद को एक अंडरस्टैंडिंग दी, खुद के माइंड को बोला नहीं बेटे, अगर तुझे ये सब करना है तो भाई तेरे को आगे कुछ सक्सेस मिलने नहीं वाला है, इसलिए तू बेस्ट चीज़ ये अपने लाइफ में कर सकता है कि तू जो है वर्कआउट जा, पढ़ाई कर, काम कर, अपना माइंड लगा। ये सबसे बेस्ट एडवाइस मैं आपको दे सकता हूँ। और मुझे पता है कि 70 टू 80% लोग वीडियो देखते हैं तो सब्सक्राइब करते नहीं है, वो ठीक है, वो अलग बात है, कर देना subscribe, but 70 to 80% लोग ये वीडियो देखेंगे और उसके बाद वापस से अपना फ़ोन बंद कर लेंगे या कोई दूसरा मोटिवेशनल वीडियो लगा के बैठ जाएंगे। बट एक्शंस करो, चीज़ें पसंद नहीं है वो करो। ये टाइम है आपका सेल्फ इंप्रूवमेंट का, ये टाइम को वेस्ट जाने मत देना। यही एक चीज़ मैं बोलना चाहता था इस वीडियो में। और उसी के साथ मैं एक और चीज़ बताता हूँ कि ज़िंदगी में जो है, अगर आप अपने एक्शंस के ऊपर कंट्रोल नहीं रखोगे, कौन से एक्शंस करने चाहिए कौन से नहीं करने चाहिए ये डिसाइड नहीं करोगे, तब तक आप अपनी पर्सनैलिटी, अपने ग्रोथ और अपना सक्सेस भूल जाओ आप। यही एक अच्छी एडवाइस देना चाहूँगा। Till then, stay healthy, stay happy, bye bye. It's Rohan Wakchaure signing off. Video अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करो, शेयर करो अपने भाइयों से, और चैनल को लाइक और वीडियो को सब, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना भूलना मत। Bye bye.